नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
अयोध्या में श्री राम मंदिर का भूमि पूजन 5 अगस्त को। अयोध्या में बनने वाले श्री राम मंदिर का भूमि पूजन की तारीख तय हो गई है। श्री राम मंदिर के लिए भूमि पूजन 5 अगस्त को होगा। बता दें कि राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की ओर से प्रधानमंत्री कार्यालय को तिथि बता दी गई थी। इसमें से पीएमओ ने 5 अगस्त की तारीख को चुना है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस भूमि पूजन में 5 अगस्त को सम्मिलित हो सकते हैं। बता दें कि राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की बैठक हुई। बैठक के बाद चंपत राय ने कहा कि सोमपुरवा परिवार ही राम मंदिर का निर्माण करेगा। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार पिछले 24 घंटा में मानसून कमजोर रहा है। मौसम विभाग के अनुसार 20 व 21 जुलाई को बारिश हो सकती है। कई दिनों तक वज्रपात की संभावना भी बनी रहेगी। मौसम विभाग ने धनबाद, बोकारो, दुमका, गोड्डा और पाकुड़ में मेघ गरज के साथ वज्रपात होने की संभावना जताई है। अलर्ट जारी करते हुए सतर्क रहने का आग्रह किया है। सुरक्षित स्थानों पर शरण लेने, पेड़ के नीचे खड़े न रहने, बिजली के खंभे से दूर रहने और किसानों को खेतों में न जाने की सलाह दी गई है। सीबीएसई टेंथ ट्वेल्थ के सभी विद्यार्थियों को पास किया जाए, Alok Dubey. Private school and children welfare association के झारखंड प्रदेश अध्यक्ष आलोक कुमार दुबे ने केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल को रविवार को पत्र लिखकर निवेदन किया है कि वैश्विक महामारी के वजह से सीबीएसई बोर्ड कंपार्टमेंट परीक्षा को रद्द करते हुए कक्षा दसवीं एवं बारहवीं के सभी विद्यार्थियों को पास किया जाए।
झारखंड में आज एक सौ नवासी नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो पूर्वी सिंहभूम चौवन, रांची सत्ताईस, हजारीबाग छब्बीस, लोहरदगा पच्चीस, धनबाद दस, सरायकेला नौ, गढ़वा तीन, गिरिडीह चार, गुमला छः, कोडरमा पाँच, साहिबगंज पाँच, देवघर चार, बोकारो तीन, पश्चिमी सिंहभूम दो, दुमका दो, खूंटी एक, रामगढ़ से एक हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या पचपन सौ अठासी है, जबकि सत्ताईस सौ अठारह लोग स्वस्थ हुए और छप्पन की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या ग्यारह लाख अठारह हज़ार एक सौ सात है, जबकि सात लाख तीन सौ निन्यानवे लोग स्वस्थ हुए और सत्ताईस हज़ार पाँच सौ तीन की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस चालीस हज़ार दो सौ तैंतालीस मिले हैं, जबकि बाईस हज़ार सात सौ बयालीस लोग स्वस्थ हुए हैं और छः सौ पचहत्तर की मृत्यु हुई है। रविवार को राज्य भर में पाँच की मौत हुई है और बासठ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं। पूर्वी सिंहभूम चार सौ तिरानवे, रांची चार सौ पचासी, धनबाद एक सौ अठहत्तर, सरायकेला एक सौ तैंतालीस, कोडरमा एक सौ अड़तालीस, गुमला संतावन, हजारीबाग दो सौ बारह, गिरिडीह एक सौ पंद्रह, पश्चिमी सिंहभूम चौंसठ, बोकारो तिहत्तर, गढ़वा एक सौ अड़तालीस, देवघर अड़तालीस, साहेबगंज तिहत्तर, दुमका उन्नीस, गोड्डा अठारह, जामताड़ा तेरह, खूंटी ग्यारह, लातेहार एक सौ इकतालीस, लोहरदगा एक सौ दो, पाकुड़ छियासठ, palamu तेरह, रामगढ़ एक सौ तीन, सिमडेगा अट्ठाईस, चतरा एक सौ बत्तीस मरीज एक्टिव हैं।
शिक्षकों की ट्रेनिंग 31 जुलाई तक। राज्य के सरकारी स्कूलों के शिक्षकों की 31 जुलाई तक ऑनलाइन ट्रेनिंग होगी। संक्रमण जागरूकता और वाइस स्कूलों में शिक्षकों को 15 जुलाई तक ट्रेनिंग लेनी थी। संक्रमण जागरूकता में अब तक 80 फीसदी शिक्षकों ने ट्रेनिंग ली है, जबकि वास इन स्कूलों में उनसठ प्रतिशत शिक्षक ही प्रशिक्षित हो सके हैं। इसको देखते हुए झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद ने ऑनलाइन ट्रेनिंग देने की अवधि इकतीस जुलाई तक बढ़ा दी है। झारखंड में ई पास मात्र आधा घंटा में जारी। झारखंड में अब ई पास के लिए अधिक परेशान होने की जरूरत नहीं है। आवेदन करें और आधा घंटा के भीतर आपको ई पास जारी कर दिया जाएगा। वर्तमान में झारखंड में प्रवेश करने के लिए ई पास की आवश्यकता पड़ रही है। बता दें कि पहले ई पास के लिए आवेदन करने पर 24 से 48 घंटा तक समय लगता था, जो फिलहाल सारे कागजात सही होने पर ऑटोमेटिक पास जारी कर दिए जा रहे हैं। रांची के श्रद्धालु अमरनाथ दर्शन के लिए जम्मू पहुंचे। झारखंड की राजधानी रांची से छह लोगों का जत्था पवित्र अमरनाथ गुफा के दर्शन के लिए जम्मू पहुंच गया है। दक्षिण कश्मीर के मेघालय में अड़तीस सौ अस्सी मीटर की ऊंचाई पर स्थित पवित्र अमरनाथ गुफा के दर्शन के लिए श्रद्धालु रांची से निकले हैं। अपने पांच मित्रों के साथ रांची से जम्मू पहुंचे दीपक चौधरी का कहना है कि इस वार्षिक यात्रा पर संक्रमण की काली छाया पड़ने के बावजूद उन्हें विश्वास है कि वे सभी पवित्र अमरनाथ गुफा का दर्शन कर सकेंगे। एएसआई चंद्रयान सोरेन नहीं रहे, जयपवन में hemant Soren ने दी श्रद्धांजलि। झारखंड के साहिबगंज जिला में अपराधियों से मुठभेड़ में घायल एएसआई चंद्रयान सोरेन ने रविवार को राजधानी रांची के एक निजी अस्पताल में दम तोड़ दिया। चंद्रयान सोरेन के पार्थिव देह को उनके पैतृक गांव भेजने से पहले जयपवन में मुख्यमंत्री hemant Soren ने श्रद्धांजलि दी। लोहरदगा में नब्बे प्रतिशत धान रोपनी पूर्ण। लोहरदगा जिला में धान रोपनी का काम तेजी से हो रहा है। जिले में अब तक कुल नब्बे प्रतिशत धान रोपनी का काम पूरा हो चुका है। इस बार काफ़ी संख्या में प्रवासी मजदूर लोहरदगा आए हैं और अपने अपने खेतों में काम कर रहे हैं। बता दें कि बाहर से आए लोग बड़े उत्साह के साथ खेती के काम में लगे हैं। गढ़वा जिला में बिना मास्क सड़क पर निकले लोगों को दौड़ाकर पकड़ रही पुलिस। झारखंड के सुदूरवर्ती जिला गढ़वा में पुलिस ने बिना मास्क के सड़क पर चलने वालों के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी है। पुलिस ऐसे लोगों को दौड़ा दौड़ा कर पकड़ रही है और उनके मोबाइल फोन भी जब्त कर ले रही है। आपको बता दें कि एसपी के नेतृत्व में गढ़वा जिला मुख्यालय के चौक चौराहे पर करीब 50 लोगों को पकड़ा गया और उनके मोबाइल फोन भी जब्त कर लिया गया। आपको बता दें कि इससे पूर्व गढ़वा जिला की पुलिस ने एक सप्ताह पहले जिला मुख्यालय में मास्क पहनने और सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखने के लिए एक जागरूकता अभियान भी चलाया था।
तैतालीस फीसदी दिव्यांग छात्र पढ़ाई छोड़ देंगे। संक्रमण की वजह से घोषित लॉकडाउन के दौरान ऑनलाइन शिक्षा में आ रही दिक्कतों के कारण करीब तैंतालीस प्रतिशत दिव्यांग बच्चे पढ़ाई छोड़ने की तैयारी कर रहे हैं। आपको बता दें कि एक सर्वेक्षण में यह बात सामने आई है। दिव्यांग लोगों के अधिकारों के लिए काम करने वाले संगठन स्वाभिमान ने मई में झारखंड, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, त्रिपुरा, चेन्नई, सिक्किम, नागालैंड, हरियाणा और जम्मू कश्मीर में यह सर्वे किया है। राज्य के चौदह जिलों को मिला rapid antigen test kit. Virus की जांच में तेजी लाने के लिए स्वास्थ्य विभाग ने सभी जिलों को रैपिड एंटीजन टेस्टिंग किट उपलब्ध कराया है। कोडरमा समेत राज्य के चौदह जिलों को उक्त टेस्टिंग किट उपलब्ध कराते हुए राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अभियान निदेशक ने आईसीएमआर के दिशा निर्देश के आलोक में संक्रमण का टेस्ट सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है। आपको बता दें कि इस किट से की गई जांच की रिपोर्ट मात्र आधा घंटा में मिल जाएगी। दुबई में फंसे 26 मजदूर लौटे झारखंड। दुबई में फंसे झारखंड के 26 मजदूरों की सकुशल वतन वापसी हो गई है। दुबई के अबू धाबी में गिरिडीह, बोकारो व हजारीबाग के 26 प्रवासी मजदूर फंसे हुए थे। इन मजदूरों ने प्रवासी ग्रुप के माध्यम से सोशल मीडिया के जरिए भारत सरकार से वतन वापसी करने की गुहार लगाई थी। झारखंड के 2500 सहायक पुलिस को मिलेगा अनुबंध विस्तार। झारखंड सरकार ने वर्ष 2017 में 2500 सहायक पुलिस की भर्ती की थी। इनकी नियुक्ति दो वर्ष के अनुबंध पर हुई थी, लेकिन इसमें यह प्रावधान किया गया था कि दो वर्ष के बाद उन्हें प्रदर्शन के आधार पर झारखंड पुलिस में अस्थायी कर दिया जाएगा। इस बात की घोषणा पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने झारखंड के स्थापना दिवस पर आयोजन समारोह में की थी। हालांकि ऐसा नहीं हुआ और वर्ष 2019 में एक वर्ष के लिए अनुबंध सेवा विस्तार कर दिया गया। इस बार भी ऐसा ही किया जा रहा है। उन्हें अस्थायी करने की बजाय एक वर्ष का अनुबंध विस्तार किया जा रहा है। मुख्यमंत्री hemant Soren की सुरक्षा बढ़ाई गई, तीस अतिरिक्त जवान तैनात। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren को सपरिवार व सहयोगियों के साथ जान से मारने की धमकी भरे ईमेल मिलने के बाद उनकी सुरक्षा और बढ़ा दी गई है। मुख्यमंत्री को पहले से भी जेड प्लस सुरक्षा मिली हुई है। अब करीब तीस अतिरिक्त जवान व पाँच अतिरिक्त पदाधिकारी उनकी सुरक्षा में तैनात कर दिए गए हैं। गलवान घाटी में शहीद हुए जवानों की याद में लगाए पौधे। राष्ट्रीय युवा शक्ति एवं वन विभाग के द्वारा रविवार को रांची के मोराबादी मैदान में लद्दाख के गलवान घाटी में शहीद हुए जवानों की याद में पौधारोपण किया गया। यहाँ उपस्थित लोगों ने चीन के हरकत के कारण वीर गति को प्राप्त हुए सैनिकों को सदैव जीवित रखने के लिए प्रत्येक वीर के नाम से पौधारोपण किया। दिल्ली में दीपक प्रकाश व बाबूलाल मरांडी तो हलचल मची कांग्रेस व झामुमो में। एक सप्ताह पहले कांग्रेस अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर उरांव द्वारा भाजपा पर सरकार को अस्थिर करने का आरोप लगाए जाने के बाद जहां सूबे का सियासी तापमान बढ़ा हुआ है, वहीं सभी दलों के नेताओं के गतिविधियां भी तेज हो गई है। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष व राज्यसभा सदस्य दीपक प्रकाश और नेता विधायक दल बाबूलाल मरांडी दो दिनों से दिल्ली में हैं।
और पार्टी के राष्ट्रीय नेताओं से मुलाकात कर रहे हैं। वहीं उनके इस दौरे को लेकर कांग्रेस और झामुमो में हलचल मची हुई है। आपको बता दें कि दीपक प्रकाश और बाबूलाल ने अपने दौरे को शिष्टाचार मुलाकात का क्रम बताया है। खेलो इंडिया साइकिलिंग के लिए झारखंड के छह खिलाड़ियों का चयन। खेलो इंडिया साइकिलिंग अकादमी के लिए झारखंड के छह खिलाड़ियों का चयन हुआ है। इनमें से चार लड़कियां व दो लड़के सम्मिलित हैं। आपको बता दें कि झारखंड साइकिलिंग एसोसिएशन के महासचिव शैलेंद्र पाठक ने बताया कि चयन परीक्षण का आयोजन 15 से 17 अक्टूबर 2019 तक साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया व साई के संयुक्त तत्वावधान में झारखंड साइकिलिंग एसोसिएशन के सहयोग से खेल गांव रांची में किया गया था। चयनित खिलाड़ियों में तारा मिंज, दीपराज उरांव, अमीर रेयाज, पुष्पा कुमारी, सरिता कुमारी व संतोषी उरांव सम्मिलित हैं। palamu में सिंचाई व्यवस्था हो कांग्रेस। palamu प्रमंडल के किसानों की समस्या को लेकर कांग्रेस के प्रवक्ता डॉक्टर एम तौसीफ ने कृषि मंत्री बादल से मुलाकात की। उन्होंने कहा कि palamu प्रमंडल के 90 प्रतिशत लोग कृषि पर निर्भर हैं। झारखंड को बने 20 साल हो गए और 17 सालों तक भाजपा की सरकार राज्य में रही। इसके बावजूद भी palamu प्रमंडलों के किसानों की सिंचाई की समस्या को दूर नहीं कर पाई। कृषि मंत्री बादल ने palamu के किसानों की समस्या पर चिंता व्यक्त की। मंत्री ने आश्वस्त किया कि सरकार द्वारा जो भी योजनाएं कृषि मंत्रालय से चलाई जा रही है, किसानों को उसका लाभ पहुंचाया जाएगा। झारखंड में सात लाख किसानों के सूखा राहत प्रस्ताव को मोदी सरकार ने ठुकराया। झारखंड में सात लाख किसानों को बड़ा झटका लगा है। इसके साथ ही प्रदेश में सूखा राहत पर राजनीतिक शुरुआत हो गई है। सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा ने पूर्ववर्ती भारतीय जनता पार्टी की सरकार को जिम्मेदार ठहराया। वहीं भाजपा ने इसके लिए हेमंत सरकार की अगुवाई वाली झामुमो सरकार को दोषी बताया है। झामुमो नीत सरकार का कहना है कि भाजपा ने समय पर प्रस्ताव नहीं भेजा तो भाजपा ने कहा है कि hemant Soren की सरकार ने आदर्श आचार संहिता खत्म होने के बावजूद सूखाग्रस्त क्षेत्रों की घोषणा करने में देरी की है। दरअसल केंद्र सरकार ने झारखंड के सूखा राहत प्रस्ताव को रद्द कर दिया है। फलस्वरूप राज्य के सात लाख से ज्यादा किसानों को इनकी फसल के नुकसान का मुआवजा नहीं मिलेगा। महिला फुटबॉल टीम की संभावित में सम्मिलित खिलाड़ी अंडरवेट। वर्ल्ड कप अंडर सत्रह महिला फुटबॉल टीम की संभावित में सम्मिलित झारखंड की आठ खिलाड़ियों में से अधिकांश का वजन लॉकडाउन के दौरान इतना घट गया है कि वे अंडरवेट हो गई हैं। इस कारण कैंप की तैयारियों को तगड़ा झटका लगा है। ये सभी खिलाड़ी काफ़ी गरीब परिवार से हैं। बता दें कि झारखंड के खेल विभाग ने कैंप शुरू करने के लिए खिलाड़ियों को उनके गांव से राजधानी रांची बुलाकर संक्रमण टेस्ट भी करा लिया था। बता दें कि कैंप से पहले जब खिलाड़ियों का वजन कराया गया तो कई खिलाड़ियों का वजन चार से पाँच किलो तक कम पाया गया। कैंप के लिए अब खिलाड़ियों का उनका वजन मानक के अनुसार होने का इंतजार करना पड़ेगा।
भाजपा ने बचे हुए छह जिलों के अध्यक्ष की घोषणा की। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश के निर्देशानुसार प्रदेश के बचे हुए छह जिलों के अध्यक्षों के नाम की रविवार की घोषणा कर दी गई। पिछले दिनों प्रदेश अध्यक्ष ने अपनी टीम तैयार करते हुए अन्य जिलों के अध्यक्षों की घोषणा कर दी थी। पार्टी द्वारा जारी सूचना के मुताबिक हजारीबाग का जिला अध्यक्ष अशोक यादव, रामगढ़ का प्रवीण मेहता, धनबाद का चंद्रशेखर सिंह, धनबाद ग्रामीण का ज्ञान रंजन, पूर्वी सिंहभूम का सौरभ चक्रवर्ती और साहेबगंज जिला का अध्यक्ष राम दशरथ यादव को बनाया गया है। गठबंधन सरकार पर बाबूलाल का डर, सर चढ़कर बोल रहा बीजेपी। भाजपा के झारखंड प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने कहा कि प्रदेश की गठबंधन सरकार एवं इसके सारे घटक दल भाजपा विधायकों दल के नेता बाबूलाल मरांडी के उठाए मुद्दों से बैकफुट पर आ गए हैं। प्रतुल ने रविवार को कहा कि इन दलों के नेता इतने घबराए हुए हैं कि इन्हें पहले से तय और शिष्टाचार बैठकों में भी षड्यंत्र दिखने लगा है। लातेहार के बालूमाथ थाना क्षेत्र अंतर्गत वज्रपात से दो लोगों की मौत हो गई, जबकि पाँच लोग घायल हो गए हैं। रामगढ़ में लायंस क्लब की ओर से आम लोगों के बीच मास्क और सैनिटाइजर का वितरण किया गया। चतरा में तालाब में नहाने गए दो मासूम बच्चों की मौत हो गई। हजारीबाग के कुख्यात गैंगस्टर अमन शाह को रांची पुलिस ने बिहार के कटिहार से दबोच लिया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप हमें कमेंट कर अपना सुझाव अवश्य दें। Thank you.